जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे कंप्यूटर के अगले सेगमेंट में, यानी हम लोग बिल्कुल sequence wise कवर कर रहे हैं नए सिलेबस को। तो यहाँ पर अगले सेगमेंट में बढ़ते हुए हम Gmail और email के सेगमेंट को पढ़ेंगे और आपके सिलेबस में Gmail और email दिया गया है और इसी के बारे में यहाँ डिटेल से पढ़ने वाले हैं। या थियरी सेक्शन वाला वीडियो है और इसके बाद जो वीडियो आएगा नेक्स्ट पार्ट, वह एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चन जितने बने हैं आज तक सभी को हम कवर करेंगे। तो बस इस वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा। Gmail से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सब कुछ यहाँ पर हमने समाहित किया है, तो बिल्कुल प्रैक्टिकल समझने वाले हैं। और यहाँ पर आपके मोबाइल में जो Gmail अकाउंट होता है इसको भी समझेंगे और email क्या होता है इसको भी समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे, देखिए Gmail जो होता है वो क्या होता है और email का यूज कैसे किया जाता है। तो ये देखिए जो थियरी सेक्शन है पहले इसको देख लीजिए। Gmail एक निःशुल्क वेब आधारित सेवा है जो यूजर को आईमैप या पोप प्रोटोकॉल के माध्यम से या तृतीय पक्ष ऐप्स का उपयोग करके इलेक्ट्रॉनिक संदेश भेजने और प्राप्त करने के अनुमति देता है। वहीं email की बात करें तो email एक सामान्य शब्द होता है जो इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक मेल के लिए किया जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है, email का फुल फॉर्म क्या होता है, email का पूर्ण रूप क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। इसका याद रखिएगा क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। अब यहाँ पर Gmail क्या होता है, Gmail का मतलब जैसे आपने नई मोबाइल परचेज किया उसको रन करने के लिए जैसे आप मोबाइल ओपन करते हैं सबसे पहले बोलता है अपना एक Gmail अकाउंट क्रिएट करें। तो आप लोग क्या करते हैं, Gmail अकाउंट क्रिएट करते हैं। जैसे मान के चलिए हमने एक Gmail अकाउंट बनाया, ठीक है, प्रमोद सर, ठीक है, P R A M O D Pramod sir Varanasi, ठीक है, at the rate Gmail dot com. ये हमने क्या बनाया, एक Gmail अकाउंट बनाया, ये Gmail अकाउंट हो गया। अब यही जो होता है अकाउंट जब तक आप क्रिएट नहीं करेंगे तब तक आपकी मोबाइल रन नहीं करेगी, क्योंकि कोई भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म होता है जिसको रन कराने के लिए कोई ना कोई एक बेस होना चाहिए। तो ये जो Gmail होते हैं, याहू होते हैं, हॉटमेल होते हैं, ये सभी मेल करने के एप्लीकेशन वेबसाइटें हैं। ये क्या है, Gmail हो गए, हॉटमेल हो गए, याहू हो गए, ये सब ये सभी मेल करने के एप्लीकेशन वेबसाइटें, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। इसी के माध्यम से हम कोई भी एप्लीकेशन रन करा सकते हैं। तो ये आपके Gmail हो गए। आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। यानी ये सभी क्या है, एक प्लेटफॉर्म है और इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से हम किसी को इंस्टेंट मैसेज सेंड कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात आता है आई मैप और पॉप ये क्या होते हैं। तो आई मैप का जो फुल फॉर्म होता है कई बार पूछा जा चुका है, इसको याद रखिएगा, इंटरनेट मैसेजिंग एक्सेस प्रोटोकॉल होता है। क्या होता है, इंटरनेट मैसेजिंग एक्सेस प्रोटोकॉल होता है। वहीं पॉप की बात करें तो पॉप होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल होता है। दोनों चीज़ों को अच्छे से याद रखिएगा। और तीसरा पॉइंट जो था बेसिक नॉलेज के लिए था, पहला पॉइंट Gmail और email में क्या अंतर होता है। Gmail एक ऐसा मेल करने का एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म होता है जिसके माध्यम से कोई भी हम मेल कर सकते हैं। जैसे आपको वीडियो देखना है तो आप क्या करते हैं, यूट्यूब का सहारा लेते हैं ना, तो यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म है। उसी प्रकार हमें मेल करने के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए, वह प्लेटफॉर्म क्या है, Gmail है। बस यही सिंपल सी बात है। कोई चीज़ करने के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए। जिस प्रकार आपको वीडियो देख, जो यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो किसके माध्यम से देख रहे हैं, यूट्यूब के माध्यम से देख रहे हैं, यानी यूट्यूब क्या हो गया, यूट्यूब प्लेटफॉर्म हो गया। और उसी प्लेटफॉर्म पे हम क्या करते हैं, वीडियो अपलोड करते हैं और आप लोग इसको देखते हैं। बस सिंपल सी बात समझ में आ गया होगा। Gmail क्या होता है, Gmail एक प्लेटफॉर्म है और इसके माध्यम से हम किसी को मैसेज करते हैं। तो मैसेज करते हैं, वही जो मैसेज करते हैं वो आपका email कहलाता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल कहलाता है। बस आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। ठीक है, अगर और कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। और यहाँ पर email क्या होता है, जैसे पत्र हम लोग भेजते हैं ना, तो उसी प्रकार email भी क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ही पत्र भेजना इसके समान होता है। चलिए अब आगे चलते हैं, यहाँ पर कुछ बेसिक फैक्ट्स को देख लेते हैं। email यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल एक इंटरनेट के माध्यम से किसी कंप्यूटर या अन्य उपकरण से पत्र भेजने का एक तरीका है। जैसे हम लोग पत्र ऑफलाइन भेजते थे, उसी प्रकार अब पत्र हम जो है ऑनलाइन भेजते हैं, यानी email के माध्यम से भेजते हैं, तो वही पत्र भेजने का एक तरीका है। एक email को भेजने के लिए एक email पते की आवश्यकता होगी, यानी विदाउट पते का आप तो भेज ही नहीं सकते हैं। अगर किसी का email आईडी नहीं पता है, जैसे मान के चलिए हमारा नहीं पता है आपको, तो हमको भेज पाएंगे? नहीं भेज पाएंगे। तो email आईडी पता होना चाहिए। और email आईडी में दो चीज़ें होती हैं मेन, वो आपका यूज़र नेम और डोमेन नेम से एक email आईडी आपकी बनती है। जो email आईडी होती है किससे बनती है, यूज़र नेम और यहाँ पर डोमेन नेम से बनती है। और आमतौर पर इंटरनेट पर मुफ्त सेवाएं, email सेवाएं उपलब्ध हैं। जिस प्रकार email को कंप्यूटर से भेजा जाता है, उसी प्रकार email को स्मार्टफोन से भी भेजा जा सकता है। तो अब यहाँ से पॉइंट समझने वाली बात क्या है, जैसे हमने अपना email आईडी बताया कि pramod sir Varanasi, ठीक है, Pramod sir Varanasi at the rate Gmail dot com. ये आपका क्या हो गया, ये यूजर नेम हो गया, ये क्या हो गया, यूजर नेम हो गया। और एट द रेट ये क्या है, सेपरेटर है, इसको अलग करता है। यही क्वेश्चन जो है पूछा गया था, ठीक है। ये क्या करता है, अलग करता है। और ये आपका Gmail डॉट कॉम क्या हो गया, ये डोमेन नेम हो गया। क्या हो गया भैया, डोमेन नेम हो गया। तो क्वेश्चन ऐसे बनता है कि यूजर नेम और डोमेन नेम को कौन अलग करता है, तो एट द रेट अलग करता है। इसको याद रखिएगा, यूजर नेम और डोमेन नेम को कौन अलग करता है, एट द रेट अलग करता है। एट द रेट को क्या कहा जाता है, सेपरेटर कहा जाता है, इसको भी याद रखिएगा। चलिए अब आगे समझते हैं। देखिए जब आप ओपन करते हैं किसी वेबसाइट को तो इस प्रकार मेंशन होता है। आगे देख लेते हैं इसको। देखिए जिस तरह हम डाक के माध्यम से एक पत्र भेजते हैं, उसी तरह email पत्र भेजने का एक आधुनिक तरीका है। यह लगभग हर जगह उपयोग किया जाता है, चाहे घर हो, कार्यालय हो, स्कूल हो, कोई कॉलेज हो, कोर्ट हो, या तो कोई इंडस्ट्रियल चीज़ें हो, बैंक हो, या कोई सरकारी या प्राइवेट सेक्टर हो, वहाँ पर email का भैया बेसिकली यूज किया जाता है। यानी विदाउट email का एक नई वेब सीरीज आई थी उसके पास email आईडी नहीं था, मतलब फॉर्म भरने के लिए दिया गया, उसके पास email आईडी था ही नहीं। अब email आईडी नहीं ना रहने के कारण जो है उसका जो है सिलेक्शन हुआ ही नहीं। तो भैया बोला कि email आईडी कितनी ज़रूरत है, तो वो उसको वेब सीरीज आप देख लीजिएगा, अच्छी थी, ठीक है। मोटिवेशन वहाँ पे मिलता है कि email आईडी ना रहने की वजह से तब भी वो बहुत आगे चला गया था। तो यहाँ पर इस माध्यम से उपयोग करके हम पाठ, चित्र, फाइल और कई अन्य चीज़ें यहाँ से भेज सकते हैं, जिस प्रकार हम ऑफलाइन भेजते हैं। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन क्या बनता है। क्वेश्चन ये बनता है कि email का आविष्कार किसने किया था? और रे टॉमलिंसन ने। किसने किया था भैया? रे टॉमलिंसन ने किया था। और कब किया था? ठीक है, यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर में रे टॉमलिंसन ने रे टॉमलिंसन ने पहला संदेश email भेजा। रे टॉमलिंसन ने ही सर्वप्रथम एट द रेट चिन्ह का जो है चयन किया था और इन्हें ही email का आविष्कारक माना जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, एट द रेट चिन्ह का आविष्कार किसने किया था? यह रे टॉमलिंसन के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। दोनों पॉइंट अच्छे से याद रखिएगा, दोनों पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ औपचारिक रूप से अगर बात करें तो 30 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को अमेरिकी सरकार ने भारतीय अमेरिकी शिवा अयादुरई को आधिकारिक रूप से email की खोज करने के लिए मान्यता प्रदान की और वर्ष 1978 में अयादुरई ने एक कंप्यूटर प्रोग्राम तैयार करके email कहा गया और इसमें inbox, outbox, folder, memo, attachment इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया। तो देखिए यहाँ पर दो तरीके से पूछा जाएगा। अगर आपको दे देगा email का आविष्कार किसने किया तो रे टॉमलिंसन जब ऑप्शन में दिया रहेगा तो शिवा अयादुरई नहीं रहेगा, या शिवा अयादुरई रहेगा, रे टॉमलिंसन नहीं रहेगा। तो यहाँ पर कोई कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है, ठीक है, ओनली वन ही मिलेगा यहाँ पर। अब आगे अभी देखिए पढ़ेंगे email में कैसे कैसे क्या चीज़ें होती हैं, इसको भी यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनते हैं। चलिए वेब आधारित email क्या होता है, तो कई सारे email की सुविधा प्रदान करने वाले कंपनी वेब आधारित email सुविधा भी प्रदान करती हैं, जिनमें Hotmail, Yahoo mail, Outlook, Gmail आदि शामिल हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा कौन सी सुविधा प्रदान की जाती है? तो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा आउटलुक सुविधा प्रदान की जाती है। ये भी याद रखिएगा, यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है और यही क्वेश्चन शायद जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ में पूछा भी था। तो इनका उपयोग कर कोई भी किसी वेब ब्राउजर के माध्यम से इनकी वेबसाइट में लॉगिन करके अपना email देख या भेज सकता है। ये किसी email को पहले से डाउनलोड नहीं रखता है, इस कारण email खोलते समय आपको इंटरनेट की आवश्यकता होती है। यानी बिदा बिना इंटरनेट के माध्यम से, यानी विदाउट इंटरनेट के माध्यम से आप email को एक्सेस कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। चलिए और नेक्स्ट बात करते हैं पॉप थ्री। अब पॉप थ्री क्या होता है? अभी हमने जो दो चीज़ों के बारे में बात किया, यहाँ पर बात किया आई मैप। क्या आई मैप के बारे में बात किया? आई मैप क्या होता है या इंटरनेट मैसेजिंग एक्सेस प्रोटोकॉल या फुल फॉर्म पूछा जा चुका है, इसको भी याद रखिएगा। जितना यहाँ पर बता रहे हैं बस इतना आप याद कर लीजिए, आपका यहाँ पर हंड्रेड परसेंट काम हो जाएगा, यानी इससे बाहर आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा।
और नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं पॉप थ्री के बारे में। तो यह है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल और थ्री किसको दर्शाता है, ए थ्री वर्जन को दर्शाता है। यानी अगर पॉप फोर आ गया तो यह वर्जन फोर हो गया, पॉप फाइव हो गया, फाइव आ गया तो इसका मतलब यह वर्जन नंबर फाइव आ गया, ठीक है। तो पॉप थ्री वर्जन क्या है, तो इसमें पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल वर्जन थ्री में उपभोक्ता किसी एप्लीकेशन के माध्यम से मेल सर्वर द्वारा संदेश देखते हैं। एक बार संदेश प्राप्त हो जाए तो वह सर्वर आमतौर पर हट जाता है, यानी वह पड़ा नहीं रहेगा, वह हट जाएगा सर्वर, जैसे ही आप देख लेंगे वहाँ पर email को। चलिए अब देखिए यहाँ से जो बेसिक चीज़ें थी हमने इसको पढ़ा, यानी और उसके बाद अब यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। जब आप email आईडी अपना Gmail Gmail अकाउंट खोलते हैं, अभी आप चेक करिएगा, चेकआउट करिएगा, अपने Gmail को खोलिएगा, Gmail को ओपन करिएगा और उसके बाद कैसे कैसे वहाँ पर दिखता है, ठीक है। तो जैसे ही आप Gmail बॉक्स Gmail ओपन करते हैं तो इसमें जो है तीन बॉक्स आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। क्या दिखाई देते हैं, तीन बॉक्स। देखिए हमने स्क्रीनशॉट लिया है यहाँ, और यहाँ पर देखिए तीन बॉक्स दिखाई देते हैं। एक होता है प्राइमरी का, ठीक है, एक होता है प्राइमरी का, और एक होता है सोशल का, एक होता है प्रमोशन का। अभी आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर देखिए जैसे आप Gmail अकाउंट ओपन करेंगे, जैसे आप Gmail अकाउंट ओपन करेंगे आपको तीन चीज़ें यहाँ पर दिखाई देंगी। पहला तो आपको दिखाई देगा प्राइमरी, ठीक है, पहला प्राइमरी दिखाई देगा, दूसरा आपका प्रमोशन का दिखाई पड़ेगा, ठीक है, प्रमोशन का दिखाई पड़ेगा, तीसरा आपको सोशल का दिखाई पड़ेगा। यानी ये सीक्वेंस होता है प्राइमरी, प्रमोशन और सोशल। और यहाँ देखिए अपना email Gmail अकाउंट ओपन करिए और देखिए यहाँ पर क्या है, प्राइमरी है, प्रमोशन है और सोशल है। यहाँ पर कैसे प्रश्न बनता है ये भी आप तो देख लीजिए। प्राइमरी में क्या होता है, प्राइमरी में जब आप Gmail अकाउंट ओपन करते हैं प्राइमरी में क्या होता है, प्राइमरी में क्या होता है कि कोई दोस्त है, ठीक है, प्राइमरी में क्या होता है, कोई दोस्त है आपका मैसेज वगैरह किया किसी दोस्त को करना है तो ये आपके प्राइमरी में रहता है। क्या रहता है, प्राइमरी। अगर किसी दोस्त को आप मैसेज करते हैं तो यह प्राइमरी में रहेगा। इसमें प्रमोशन की बात करें तो प्रमोशन में क्या रहता है, जैसे मान के चलिए अमेजोन के द्वारा, फ्लिपकार्ट के द्वारा, या यूट्यूब की तरफ से, अगर आप यूट्यूबर हैं यूट्यूब की तरफ से या तो किसी और माध्यम से कुछ भी मैसेजिंग जो आती हैं या प्रमोशन के लिए जो मैसेज आता है, जैसे एम अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया कि हमारा एडवर्टाइज कर दीजिए, हम इसके बाद आपको इतना चार्जेज पे करेंगे, तो ये सभी जो मैसेज होते हैं किस में आते हैं, प्रमोशन में आते हैं। और किसी दोस्त को अगर आप मैसेज करते हैं, किसी दोस्त का मैसेज आता है तो उसमें आपका किसी दोस्त को करते हैं तो प्राइमरी में रहता है। क्या रहता है, प्राइमरी में रहता है। सोशल में क्या रहता है, सोशल में जैसे मान के चलिए इसमें इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया और आपका यूट्यूब हो गया, इससे रिलेटेड जो मैसेज होते हैं आपके सोशल में आते हैं। तो सोशल में यही सब हो गया ना, तो आपके फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर ये सभी सोशल में आते हैं। यानी इससे रिलेटेड जो मैसेज आएंगे वो आपके सोशल वाले सेक्शन में आएंगे। तो अभी तक हमने तीन चीज़ों अभी तक हमने तीन चीज़ों को पढ़ा है कि Gmail इनबॉक्स में कितने टैब होते हैं, इसको क्वेश्चन याद रखिएगा, Gmail Gmail इनबॉक्स में तीन टैब होते हैं। कितने? तीन टैब होते हैं। यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है यूपीपीसीएल में, ठीक है। तो Gmail इनबॉक्स में टैबों की संख्या कितनी होती है? तीन होती है। कौन कौन से? प्राइमरी, प्रमोशन और सोशल। प्राइमरी में क्या होता है, किसी दोस्त को मैसेज करते हैं तो प्राइमरी में रहेगा। प्रमोशन में क्या होता है, जैसे फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजोन हो गया, इनसे जो प्रमोशन के मैसेज आते हैं इसमें आपके रहेंगे। सोशल में क्या रहेगा, जैसे आप यूट्यूबर हैं तो यूट्यूब की तरफ से जो मैसेज आएगा या ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक की तरफ से जो मैसेज आएगा, ये आपके सोशल में रहेगा। आशा करता हूँ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं आगे यहाँ पर इनबॉक्स में, ठीक है। तो इनबॉक्स में क्या होता है, इनबॉक्स में क्या होता है, जितने भी मैसेज ऑल इनबॉक्स में क्या होता है, जो भी आपको मेल सेंड करेगा वह इनबॉक्स में आएगा। मान के चलिए हम आपको मैसेज सेंड किए, आपको मेल हमने किया, तो मेल आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा, इनबॉक्स में दिखाई पड़ेगा। कहाँ पर दिखाई पड़ेगा, इनबॉक्स में दिखाई पड़ेगा। अब देखिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर तीन चीज़ों के बारे में हमने बात कर लिया, चार चीज़ों के बारे में। चार चीज़ों Gmail के जो चार सेगमेंट है हमने इसके बारे में अच्छे से बात कर लिया। यानी अगर कोई आपको email भेजता है तो आपके इनबॉक्स में आएगा। अगर आप किसी दोस्त को मैसेज भेजते हैं प्राइमरी में रहेगा। प्रमोशन में आपके अमेजोन फ्लिपकार्ट द्वारा जो मैसेज आएगा प्रमोशन में रहेगा। सोशल में क्या रहेगा, इंस्टाग्राम फेसबुक द्वारा जो मैसेज रहेगा ये आपके सोशल में रहेगा। चारों चीज़ों को हमने अच्छे से पढ़ा। और Gmail इनबॉक्स टैब में संख्या कितनी होती है, तीन होती है। अब यहाँ पर स्टार के बारे में देख लेते हैं। स्टार के बारे में क्या होता है, तो किसी मेल को स्टार कर दिया जाए, यदि किसी मेल को स्टार कर दिया जाए तो वह इंपॉर्टेंट टैब में चला जाता है। किस में जाएगा, अगर किसी मैच को, अ, किसी मैसेज को, किसी मेल को आपने क्या कर दिया, किसी मेल को आपने स्टार बना दिया, स्टार बना दिया, तो मान के चलिए अगर आपने UPSSSC junior assistant का फॉर्म फिलअप किया, ठीक है, जब आपने फॉर्म फिलअप किया या अब जो फॉर्म आपने फिलअप किया है, आप Gmail अकाउंट ओपन करिएगा, जो आपका फॉर्म खुलेगा उसको आप स्टार में शामिल करेंगे तो वह आपका तुरंत इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में आ जाएगा। तो यह भी क्वेश्चन पूछा गया है, यह भी क्वेश्चन पूछा गया है कि जब किसी email को स्टार किया जाता है तो वह किस सेगमेंट में जाकर सेव होता है, तो वह इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में जाकर सेव होता है। इसको आप अच्छे से याद रखिएगा, किसमें सेव होता है, इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में सेव होता है, ठीक है। जब आप स्टार वाले पे आप क्लिक करते हैं, स्टार कर देते हैं किसी email को, तो वह इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में जाकर सेव हो जाता है। आपके पास बहुत सारे मेल पड़े होंगे तो आपको लगता होगा कि इसमें से ये वाला मैसेज इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप स्टार बना देंगे, स्टार बना देंगे तो वह सीधे इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में चला जाएगा। और इससे क्या होगा कि आपको खोजने में कोई दिक्कत नहीं होगी, सर्च करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, तुरंत आप इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में गए, आपको पता था कि जूनियर असिस्टेंट का हमने फॉर्म फिलअप किया था और इसी में हमने रखा था इंपॉर्टेंट करके, तो तुरंत आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ समझ में आ गया आ गया होगा।
अब इसके बीच में देखिए एक स्नूज्ड है, क्या है, स्नूज है, और इसका प्रयोग आप लोग बेसिकली डेली करते होंगे। जैसे आपका सुबह अलार्म लगाते होंगे पाँच बजे और उठने का मन नहीं करता है, उठने का मन नहीं करता है ना, तो आप क्या करते हैं, तुरंत स्नूज कर देते हैं। स्नूज का एक्चुअल मीनिंग होता क्या है, स्नूज का एक्चुअल मीनिंग होता है झपकी लेना। क्या होता है, झपकी लेना। यानी अगर आपका सोने का मन कर रहा है अभी यार, उठने का मन नहीं कर रहा है, पाँच बजे अलार्म बजा और उसके बाद उठने का मन नहीं किया, तुरंत आप क्या किए, स्नूज कर दिए, थोड़ा सा झपकी लिए, पाँच मिनट बाद सात मिनट बाद उसका जो टाइमिंग रहता है उतने मिनट में वह जो है फिर से बजना स्टार्ट हो जाएगा। <clears throat> तो ये आपका स्नूजिंग होता है। email में अगर email में बात करें तो यदि कोई मेल आए बट आपके पास टाइम उस समय ना हो, यदि कोई मेल आए और आपके पास टाइम ना हो तो आप जिस टाइम देखना चाहते हैं उसे क्या करेंगे, आप उस पर सेट कर देंगे, तुरंत आएगा। टुमारो आप करना चाहते हैं कि दिस वीक करना चाहते हैं, नेक्स्ट वीक करना चाहते हैं, जैसे ही स्नूज पर आप क्लिक करेंगे ये सारे ऑप्शन आपके ओपन होके आएंगे, ठीक है। तो स्नूज में क्या होता है, मान के चलिए आप कहीं जा रहे हैं, ऑफिस जा रहे हैं और आपको अचानक से कोई मेल आया और उसके बाद आप उस समय लेकिन ज़रूरी नहीं समझ रहे हैं इसको देखना और उसके बाद में उसको देखना चाहते हैं, जब देखना चाहते हैं तो उस पर आप टाइमिंग सेट कर देंगे तो आपको दोबारा से वह मैसेज आ जाएगा, वो दोबारा से मेल आपको रिमाइंड करा देगा कि भैया आपने दो घंटे पहले या दो दिन बाद आपने कहा था मैसेज देखने के लिए, या देख लीजिए। तो ये स्नूज वाला फीचर यही होता है, ठीक है, स्नूज वाले में यही होता है। आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगर आपके पास टाइम नहीं, कोई मेल आया, आप उसको जिस टाइम पर सेट करना चाहते हैं वह उस टाइम आप देख सकते हैं। ये आपका स्नूज वाला सेक्शन होता है। चलिए सेंट वाले में क्या होता है, सेंट वाले में क्या होता है, सेंट वाले में देख लीजिए, जब भी किसी को आप मैसेज सेंड करते हैं, जब भी किसी को आप मैसेज सेंड करते हैं तो वह सेंट वाले ऑप्शन में आता है। मान के चलिए आपने हमको मैसेज सेंड किया या किसी फ्रेंड को सेंड किया तो वह किस में, किस ऑप्शन में रहेगा, आपके सेंट वाले टैब में रहेगा। चलिए यहाँ पर बात करेंगे, अब नेक्स्ट हम बात करेंगे, यहाँ पर देखिए आउट बॉक्स, क्या है भैया, आउट बॉक्स है। आउट बॉक्स में क्या होता है, देखिए आउट बॉक्स में क्या होता है, देखिए जो हमारा यहाँ पर जो आपको E- बुक आने वाली है, ठीक है, जो E- बुक आने वाली है बिल्कुल आपको उसमें सब कुछ मेंशन किया गया है, ठीक है, उसमें सब कुछ मेंशन किया है एकदम सिंबल वगैरह बनाकर, ठीक है, सिंबल वगैरह बनाकर बिल्कुल हमने उसमें sequence wise सब कुछ, अ, लिख दिया है हैंड रिटन में, आपको कुछ भी अलग से नोट करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो पच्चीस मई को हमारी E- बुक लॉन्च होने वाली है, तो आप लोग उसको ज़रूर परचेज करिएगा और यहाँ पर आपको नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए यहाँ पर आउटबॉक्स किस लिए होता है, आउटबॉक्स का यूज कैसे किया जाता है, यदि किसी को मेल सेंड किया जाए लेकिन उसे ना मिले तो वह आउटबॉक्स में चला जाता है। मान के चलिए आपने अपने दोस्त को एक मैसेज, एक मेल सेंड किया, लेकिन आपके दोस्त को वह मेल मिला ही नहीं, कह रहा भैया तुम, तुमने तो मैसेज किया ही नहीं, तो ऐसे में होता क्या है कि आउट बॉक्स में वह चला जाता है। तो अगर किसी को मेल अगर ना मिले तो वह आउट बॉक्स में ज़रूर चेकआउट करे। एक्चुअली ऐसा होता क्यों है, कई बार ऐसा होता है कि इनबॉक्स जो है फुल हो गया होता है, इसलिए इनबॉक्स में नहीं दिखाई पड़ता है, और जैसे ही आप अननेसेसरी फाइल को डिलीट कर देते हैं वह तुरंत आपको इनबॉक्स में मिल जाएगा। तो पूरा ऑल एंड व्यू अगर देखा जाए, मतलब कि अगर टोटल देखा जाए, इसका मतलब क्या है कि यदि किसी को मेल सेंड किया जाए और उसे ना मिले तो वह आउट बॉक्स में चला जाता है बस। और यहाँ पर आउट बॉक्स में आप ज़रूर चेकआउट करें, अगर कोई मेल सेंड करे, अगर आपको ना मिले तो आउट बॉक्स में आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं ड्राफ्ट्स। ड्राफ्ट्स क्या होते हैं, अब इसका क्विक रिवीजन भी कर देंगे एक बार। ड्राफ्ट्स क्या होते हैं, यदि किसी मेल या मैसेज को जिस जिसको हमने लिखा है लेकिन वह हमने सेंड नहीं किया है तो वह कैंसिल कर दिया तो वह आपके ड्राफ्ट बॉक्स में सेव हो जाएगा। मान के चलिए आपने कोई एक मैसेज टाइप किया, ठीक है, कुछ भी आप यही टाइप कर दिया, ठीक है, मान के चलिए आपने ये टाइप कर दिया। अब टाइप करने के बाद क्या किया, आप तुरंत इसके बैक चले गए, आपने कैंसिल मार दिया। तो कैंसिल मारने के बाद वह तुरंत कहाँ चला जाएगा, ड्राफ्ट में चला जाएगा। मतलब आपको सेव करने की जरूरत नहीं, वह ड्राफ्ट बॉक्स में चला जाएगा। जैसे ही आप दोबारा आएंगे आपको सब कुछ लिखी हुई चीज़ें वहाँ पर मिलेंगी ड्राफ्ट बॉक्स में, ठीक है, आपको लिखना नहीं पड़ेगा। अब देखिए स्पैम में क्या होता है। स्पैम में क्या होता है, यहाँ पर टोटल देखिए, टोटल मेल यहाँ पर पड़े रहते हैं, टोटल मेल आपके रहते हैं। स्पैम में क्या होता है, यहाँ से क्वेश्चन जो बनता है, तो स्पैम में क्या होता है कि when you delete a message it stay in your trash draft, ठीक है। email स्पेस में क्या होता है, email स्पैम में email spam also known as junk email, यानी email स्पैम को क्या कहता है, जो गलत तरीके से मेल किसी कंपनी के द्वारा या किसी फ्रॉड के द्वारा, किसी हैकर के द्वारा जो भेजा जाता है वह आपके स्पैम में होते हैं। यानी अनसॉलिसिटेड email को ही स्पैम कहा जाता है, अनसॉलिसिटेड email को ही स्पैम कहा जाता है। यानी अगर आपके पास कोई अननोन लिंक आता है, अननोन email आता है, तो आप उस पर टैब ही ना करें, उस पर क्लिक ही ना करें, तो क्योंकि वह स्पैम में होते हैं। और ऐसा नहीं कि हर बार स्पैम ही स्पैम गलत होता है, ऐसा नहीं होता है, कुछ ऐसे होते हैं जो स्पैम सही भी होते हैं। तो जो अनसॉलिसिटेड email होते हैं वो आपके स्पैम में काउंट होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं ट्रेस। अपना Gmail अकाउंट ओपन करिएगा, सब कुछ आपको सीक्वेंस में दिखेगा, ठीक है, सब कुछ सीक्वेंस में दिखेगा। मैंने अपने ही email Gmail अकाउंट का हमने स्क्रीनशॉट लिया है, ठीक है। तो ट्रेस में क्या होता है, ट्रेस में क्या होता है कि when you delete a message it stay in your trash for thirty days. मतलब कि आप जब भी कोई मैसेज आप डिलीट कर देते हैं वह ट्रेस में क्या होता है, तीस दिन तक सेव रहता है और तीस दिन के बाद ऑटोमेटिकली जो है आपका डिलीट हो जाता है। मान के चलिए आपके घर में बहुत सारे बच्चे हैं और उसके बाद आपका मोबाइल लेते हैं, कार्टून फार्टून खेलते हैं और कार्टून खेलने के बाद जो है आपका कोई email जो है यहाँ पर डिलीट मार दिए, ठीक है, गलती से डिलीट हो गया, तो भैया यहाँ पर क्या होता है कि वह ट्रेस में जाकर सेव हो जाता है। जब भी कोई देखिए वेबसाइट बनाई जाती है या कुछ भी बनाया जाता है तो जो बनाने वाले होते हैं बहुत सोच कर बनाते हैं। अब देखिए जिसने बनाया उसने सोचा कि हो सकता है कि उनके घर में बहुत सारे बच्चे होंगे तो उसके बाद वह उसको डिलीट भी कर सकते हैं या बाय डिफ़ॉल्ट डिलीट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो कुछ ऐसा सिस्टम बनाया जाए ताकि अगर जो नेसेसरी email रहे तो वह डिलीट होने के बाद भी आपका रिकवर किया जा सके। तो यहाँ पर ट्रेस एक सिस्टम होता है जिसके माध्यम से आप अगर email अगर कोई डिलीट हुआ है तो आप ट्रेस में आप देख सकते हैं और कितने दिन तक देख सकते हैं, तीस दिनों तक आप देख सकते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ट्रेस में email कितने दिन तक रहता है, जो मेल रहता है तीस दिनों तक रहता है। और यहाँ पर देखिए एक चीज़ हमने और बताया, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर हाँ, जब किसी को मैसेज सेंड करना होता है, जिस किसी को मेल करना होता है तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले कंपोज पर हम क्लिक करते हैं। किस पर भैया, कंपोज पर क्लिक करेंगे और कंपोज पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए यह मेरा ही है, कंपोज पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर फ्रॉम रहेगा, फिर उसके बाद यहाँ पर टू आता है और टू फिर सब्जेक्ट आता है, फिर कंपोज email आता है। अब टू पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, टू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं। टू पर क्लिक करने के बाद आपके दो ऑप्शन, एक सीसी आता है, एक बीसीसी आता है। ठीक है, क्या आता है, एक सीसी आता है, एक बीसीसी आता है। अब यहाँ पर भैया टू में क्या होता है, जिसको आप email सेंड करना है। फ्रॉम में क्या होगा, फ्रॉम में तो आप रहेंगे और टू में क्या होगा, जिसको सेंड किया जाएगा टू में रहेगा। सीसी में क्या होता है, जब हम जो है किसी मैसेज को बल्क में या बहुत से लोगों को मेल करते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि email आईडी को सीसी में रखते हैं, यानी कई बार सीसी में रखते हैं, कई बार बीसीसी में रखते हैं। तो अगर हम सीसी में और बीसीसी में क्या अंतर होता है इसको भी देख लेते हैं। जब हम किसी email आईडी को सीसी में रखते हैं तो सभी लोग ये देख पाते हैं कि हमने किस किस को मेल किया। ठीक है, यानी जब किसी मेल email आईडी को हम सीसी में रखते हैं, जब किसी email आईडी को हम सीसी में रखते हैं, सीसी में अगर रख दिया तो हम कितने लोगों को हमने मेल किया ये सब कुछ सब कोई देख सकता है। लेकिन बीसीसी में क्या होता है, बीसीसी में ऐसा नहीं होता है। बीसीसी में यदि हम काम बीसीसी में रख कर करेंगे किसी email आईडी को तो कोई ये नहीं देख पाएगा कि email किस किस को भेजा गया। तो सीसी का मतलब क्या होता है, सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी, यानी कार्बन कॉपी यानी all all recipients will be able to see each other mail address. और बीसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, कई बार पूछा है, तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है, यानी none of the recipients will be able to see each other mail address, यानी कोई भी नहीं देख सकता है। ब्लाइंड मतलब कोई भी नहीं देख सकता है, बस सिंपल सी बात है। तो ये आपके चीज़ें हो गई email से। और यहाँ पर देखिए अपने Gmail अकाउंट को एक बार ओपन करिएगा और ओपन करके अच्छे से इसको बार रीड करिएगा। ठीक है, आज समझ में आपको आ जाएगा Gmail अकाउंट में ये चीज़ें क्या-क्या चीज़ें होती हैं और इसके यूजेज क्या थी, आज आपको पता चला। तो जितने लोग को आज पता चला वो लोग कमेंट जरूर करिएगा। ठीक है, आप लोग कमेंट जरूर करिएगा।
एक बार इसका क्विक रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, कोई दिक्कत भी ना हो यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले बात करेंगे, एक बार इसका पाँच, पाँच मिनट क्विक रिवीजन करेंगे। Gmail और email में क्या अंतर होता है? Gmail एक प्लेटफॉर्म होता है जिसके माध्यम से हम किसी को मैसेज भेज सकते हैं और जिसको मैसेज भेजते हैं वह email होता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। जैसे यूट्यूब पर आप वीडियो देखते हैं, यूट्यूब एक प्लेटफॉर्म है, लेकिन उस पर हम वीडियो अपलोड करते हैं, वह जो है यहाँ पर email कवर करता है, ठीक है। और यहाँ पर I am, I map और पॉप क्या होते हैं, तो यहाँ पर आई मैप का फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरनेट मैसेजिंग एक्सेस प्रोटोकॉल होता है। और पॉप की बात करें पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल होता है। email का आविष्कार किसने किया था? उन्नीस सौ बहत्तर में। उन्नीस सौ बहत्तर में रे टॉमलिंसन के द्वारा email का आविष्कार किया गया था। शिवा अय्यादुरई अगर ऑप्शन में आ रहा है तो इस पर लगाइएगा, अगर रे टॉमलिंसन आ रहे हैं तो शिवा अय्यादुरई पर लगाइएगा। उन्नीस सौ बहत्तर में आविष्कार किया गया। और email आईडी में देखिए यूज़र नेम और डोमेन नेम होते हैं, दोनों को एट द रेट सेपरेटर से अलग किया जाता है, ठीक है। कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं, एक यूज़र नेम और डोमेन नेम, और एट द रेट की चिन्ह से अलग किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए जो Gmail था, अगर किसी को मेल भेजना है तो सबसे पहले कंपोज पे क्लिक करेंगे। कंपोज पे क्लिक करने के बाद आपका क्या आएगा, आपका फ्रॉम आएगा, फ्रॉम में आपका रहेगा। टू में क्लिक करेंगे तो टू में भी दो ऑप्शन क्लिक यहाँ पर देखिए दिया है ना, टू में भी जब आप क्लिक करेंगे दो ऑप्शन रहेंगे, और दो ऑप्शन कौन कौन से रहेंगे, एक सीसी का रहेगा, एक बीसीसी का रहेगा। सीसी में क्या होगा, कार्बन कॉपी, यानी अगर इसमें आप email आईडी को रखते हैं तो किस किस को मेल भेजा गया यह पता चल जाएगा। बीसीसी में क्या होगा, ब्लाइंड कार्बन कॉपी, यानी किस किस को मेल भेजा गया ये पता नहीं चलेगा। सब्जेक्ट में जो भी सब्जेक्ट आप रखना चाहते हैं जिस रेफरेंस में यह मैसेज रहेगा। और यहाँ पर बात करें, देखिए जो हमारा Gmail अकाउंट था, Gmail अकाउंट आप ओपन करिएगा, अच्छे से देखिएगा। इसमें ऑल इनबॉक्स में क्या होता है, जितने मैसेज आते हैं सभी, जितने मेल आते हैं इनबॉक्स में रहते हैं। प्राइमरी में क्या हमने बताया कि जो अपने दोस्त वगैरह को मैसेज भेजा जाता है ये प्राइमरी में रहता है, ठीक है। और प्रमोशन में क्या होता है, प्रमोशन में सिंपल सी बात है, प्रमोशन कोई अमेजोन के द्वारा, फ्लिपकार्ट के द्वारा, किसी कंपनी के द्वारा एडवर्टाइजमेंट कराने के लिए जो मैसेज आते हैं वो आपके प्रमोशन में रहेंगे। सोशल मीडिया, सोशल में क्या रहेगा, सोशल में सोशल में क्या रहता है, जैसे मान के सोशल प्लेटफॉर्म है, इंस्टा है, फेसबुक है, ट्विटर है, यूट्यूब है, इन तरफ इन सब चीज़ों की तरफ से जो मैसेज आता है वो आपके सोशल में रहते हैं। स्टार में क्या रहता है, जैसे कोई email, जो कोई भी email आया या कोई मैसेज आया, email आया, तो आपको लगता है यह इंपॉर्टेंट है तो आप उसको स्टार बना देते हैं। स्टार जैसे बनाएंगे वह इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में चला जाएगा। क्वेश्चन पूछा गया था कि जब किसी email को स्टार करते हैं तो वह किस सेगमेंट में जाकर सेव होता है, तो इंपॉर्टेंट वाले सेगमेंट में सेव होता है, ठीक है। स्नूज में क्या होता है कि आप अगर किसी email को नहीं देखना चाहते हैं उस टाइम पार्टिकुलर टाइम पे, तो आप क्या करेंगे, उस पर सेट कर देंगे हमें इस टाइम यह email दिखना चाहिए, स्नूज्ड हो गया। सेंट में क्या होता है, किसी फ्रेंड को, दोस्त को आप मैसेज भेजते हैं तो वह सेंट में रहता है, ठीक है।
और शेड्यूल में क्या होता है, आप शेड्यूल कर सकते हैं किसी मैसेज को। आउटबॉक्स में क्या रहता है, आउटबॉक्स को हमने अच्छे से बता दिया है कि किसी, यदि किसी मेल को आपने, किसी मेल को आपने सेंड किया, किसी मेल को आपने किया, ठीक है, किसी email को आपने सेंड किया लेकिन वह जो है आपके इनबॉक्स में नहीं आया तो वह कहाँ पर जाएगा, आउटबॉक्स में चला जाएगा। ड्रॉफ्ट्स में क्या होता है, ड्राफ्ट्स में आपका मेल या मैसेज, जैसे आपने कोई मेल मैसेज लिखा और उसके बाद आप उस समय उसको कैंसिल कर दिए तो वह किसमें चला जाएगा, ड्राफ्ट में चला जाएगा। और जितने आल मेल होते हैं वो आपके आल मेल में आते हैं। स्पैम में क्या होता है, अनसॉलिसिटेड email ही आपके स्पैम होते हैं। और ट्रेस में क्या होता है, ट्रेस में जो होता है कोई भी email आईडी आपको लग, कोई भी email आपको लगता है कि यह इंपॉर्टेंट है और वह अगर डिलीट होगा किसी कारण से तो वह ट्रेस में रहता है। ट्रेस में कितने दिन तक रहता है भैया, तीस दिनों तक रहता है। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमने email के बारे में अच्छे से यहाँ पर जानकारी लिया और यहाँ पर आशा करता हूँ आपको समझ में भी आया होगा। अगर आपको इतनी सब जानकारी आज पहली बार मिली तो आप लोग एक बार ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर भी करिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर बताइए कि यहाँ पर pramod sir Varanasi YouTube channel पर बिल्कुल बेस्ट कंटेंट दिया जा रहा है, तो आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर सपोर्ट करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये रही फ्रेंड्स आज का पहला वीडियो यानी पार्ट नंबर फर्स्ट, Gmail और email में अंतर हमने समझा दिया है, बाकी जो प्रैक्टिकल चीज़ें भी उसको हमने समझाया, पार्ट नंबर फर्स्ट था। और पार्ट नंबर सेकंड में हम इसको यहाँ से जितने भी एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चन बन सकते हैं इसको भी हम कवर करेंगे। ठीक है, तो ये रही फ्रेंड्स वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।